हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका CIVIL ENGINEER FOR YOU के नए वीडियो में। तो दोस्तों आज आपके लिए एक नक्शा लेके आया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं 12 फीट बाई 40 फीट का नक्शा रहने वाला है, जिसमें आपको दो bedroom, hall, kitchen, toilet, bathroom ऐसे हमने रिक्वायरमेंट इसमें डिज़ाइन की हुई है। तो यहाँ पे हमारा नंबर दिया हुआ है, अगर आपको भी हमसे नक्शा या थ्री डी एलिवेशन बनाना है तो इस नंबर से आप संपर्क करके आपके लिए नक्शा या थ्री डी एलिवेशन बना सकते हैं। तो गाइस नक्शा अपना नॉर्थ फेसिंग रहने वाला है, ईस्ट वेस्ट और साउथ की तरफ अदर ओनर प्रॉपर्टी है, मतलब उस तरफ अपन वेंटिलेशन नहीं दे सकते हैं। सामने की तरफ अपन को रोड मिल जाता है। ये जो डिज़ाइन बनाई हुई है हमारे क्लाइंट जी के लिए बनाई है, जो कि अहमदाबाद से बिलोंग करते हैं तेजू जी। तो रो हाउस का डिज़ाइन रहने वाला है गाइस, पूरा डिटेल में समझने वाले हैं। अगर आप चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आने वाले हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे भी मिल सके। चलिए इस नक्शे की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्राउंड फ्लोर पे रहने वाला है हमारा एक हॉल, किचन, सीढ़ियाँ और डब्ल्यूसी बाथरूम। ठीक है गाइस, यहाँ पे अपन को तीन फीट का हमने बरामदा दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन फीट का बरामदा रहेगा। देन यहाँ पे कुछ स्टेप मिल जाती है गाइस, इस स्टेप से यहाँ पे बरामदे पे पहुँच जाते हैं। यहाँ पे मेन डोर रहेगा, देन अपना यहाँ पे लिविंग हॉल मिल जाता है और जो अपनी विंडो रहने वाली सामने की तरफ दी हुई है जिससे प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। यहाँ पे पूरा सीटिंग हमने डिज़ाइन किया हुआ है। आप चाहे तो यहाँ पे एलईडी यूनिट का ऑप्शन दे सकते हैं। और जो अपना लिविंग हॉल रहेगा गाइस, उसकी साइज रहेगी 10 फीट चेंज बाई 12 फीट की। तो प्लॉट के हिसाब से काफ़ी अच्छी अपन को साइज मिल जाती है लिविंग हॉल की। देन गाइस आगे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने सीढ़ियाँ डिज़ाइन की हुई है। जो नक्शा रहने वाला है अपना डुप्लेक्स हाउस डिज़ाइन रहेगा। तो यहाँ से अपनी सीढ़ियाँ स्टार्ट होती है, इस तरह ऊपर की मंजिल पे पहुँच जाते हैं। और उसके नीचे का जो स्पेस रहने वाला है गाइस, यहाँ पे अपना डाइनिंग रहने वाला है। यहाँ पे आपके आराम से तीन या चार सीटिंग आपका डाइनिंग एडजस्ट हो जाएगा। ठीक है गाइस, यहाँ पे हमने कॉमन टॉयलेट डिज़ाइन किया हुआ है, चार फीट बाय आठ फीट चेंज का रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा रहने वाला है। यहाँ पे आधा पोर्शन अपना डब्ल्यूसी मतलब लैट्रिन रहने वाला है और आधा अपना बाथरूम की तरह यूज़ करेंगे। वेंटिलेशन यहाँ पे देख सकते हैं हमने चार फीट बाय तीन फीट का ओटीआर डिज़ाइन किया हुआ है, क्योंकि तीनों साइड अदर ओनर प्रॉपर्टी थी, इसलिए वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे छोटा सा हमने डक दिया हुआ है, जिससे हमारे बाथरूम, किचन और आप चाहे तो यहाँ पे एक विंडो दे सकते हैं जिससे यहाँ पे भी वेंटिलेशन मिल सके। ठीक है गाइस, और बैक साइड अपने यहाँ पे किचन डिज़ाइन किया हुआ है। किचन का प्लेटफॉर्म यहाँ पे रहने वाला है और यहाँ पे उसकी साइज आप देख सकते हैं दस फीट चेंज बाई ग्यारह फीट का अपना किचन रहने वाला है। तो इस तरह ग्राउंड फ्लोर पे आपने देखा कि हमें मिल जाता है एक लिविंग हॉल, किचन, टॉयलेट, सीढ़ियाँ और यहाँ पे सामने की तरफ बरामदा रहने वाला है। और फर्स्ट फ्लोर की बात करें तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं जैसे हम सीढ़ी से ऊपर की मंजिल पे मतलब यहाँ पे आ जाते तो यहाँ पे अपन को पैसेज मिल जाता है जो कि अपना तीन फीट का रहने वाला है। तो ये अपना तीन फीट का पैसेज रहेगा और यही से अपनी सीढ़ियाँ स्टार्ट होती है ऊपर की मंजिल पे टेरेस पे जाने के लिए। तो यहाँ से हम ऊपर की मंजिल पे जा सकते हैं गाइस। और यहाँ पे हमने एक कॉमन टॉयलेट डिज़ाइन किया हुआ है, जैसे अपना ग्राउंड फ्लोर पे था वैसे ही फर्स्ट फ्लोर पे रहने वाला है। तो साइज उसकी रहेगी चार फीट बाय आठ फीट चेंज रहेगी, ओ टी एच जैसा क्या तैसा चार फीट बाय तीन फीट का रहेगा। देन यहाँ पे एक बेडरूम मिल जाता है दस फीट चेंज बाय बारह फीट का। यहाँ पे अपना डबल बेड रहने वाला है और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे अपना अलमीरा डिज़ाइन किया हुआ है। सामने की तरफ एक डोर मिल जाता है जिससे हम इस बालकनी को यूज़ कर सकते हैं। तीन फीट वाइड की अपन को यहाँ पे बालकनी मिल जाती है और यहाँ पे विंडो रहने वाली है वेंटिलेशन के लिए। और गाइस बैक साइड और एक बेडरूम अपन ने डिज़ाइन किया हुआ है दस फीट चेंज बाय ग्यारह फीट का, जो कि काफ़ी अच्छा रहने वाला है। यहाँ पे अलमीरा रहने वाला है और यहाँ पे हमने बेड डिज़ाइन किया हुआ है। वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे एक विंडो मिल जाती है जिससे प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके हमारे बेडरूम को। तो गाइस इस तरह हमने बारह फीट बाई चालीस फीट में 2BHK का House Plan डिज़ाइन किया हुआ है। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। हमने पहले भी इसी साइज में एक नक्शा अपलोड किया हुआ है, अगर आपको उसको देखना है तो उसका लिंक हमने आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। और दोस्तों ये नक्शा आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, अपने दोस्तों के साथ रिश्तेदारों के साथ शेयर करिए ताकि उनको भी जो ड्रीम हाउस है वो बन सके। Thank you for watching guys.